Ji good evening everyone, welcome है आप सभी का अपने इस YouTube channel Regnaar nursing classes में। तो डियर नर्सिंग कैंडिडेट्स, आज सभी के लिए हम लेके आए हैं जो नया इन्फॉर्मेशन वीडियो रहने वाला है नॉरसेट के लिए। जो नॉरसेट का एडमिट कार्ड है वो अब आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप लोगों को क्या करना है भाई, फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को, और जो भी कैंडिडेट्स लास्ट मिनट की रिवीजन चाहते हैं वो जो यूट्यूब की क्लासेस हो रही हैं उनको ज़रूर अटेंड करें और अपना जो सिलेक्शन है वो सिक्योर करें। जो भी बच्चे ESIC के लिए ज्वाइन करना चाहते हैं वो ऑफर प्राइस में ही Regnaar Nursing Classes को ज्वाइन कर सकते हैं आज ही। तो चलिए स्टार्ट करते हैं भाई। जो एडमिट कार्ड है नॉरसेट के, NORCET 6 के लिए वो रिलीज़ हो चुके हैं और आप यहाँ पे अपना जो एडमिट कार्ड है वो निकाल पाएंगे। आपको W W dot AIIMS dot examination dot A C dot in पे जाना है, वहाँ पे जाके आप अपना जो एडमिट कार्ड है वो निकाल सकते हैं। आपको सारी जो इंफॉर्मेशन है आपको अभी मिल जाएगी, किस टाइप से आपको इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करना है, ठीक है, सब कुछ आपको यहाँ पे बता दिया जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का जो ये वीडियो रहने वाला है भाई। आप लोगों को सबसे पहले यहाँ पे जाना है, अपना लॉगिन आईडी और पासवर्ड डालना है। लॉगिन आईडी पासवर्ड डाल के आप क्या कर सकते हो, अपना एडमिट कार्ड जो है वो निकाल सकते हो, ठीक है। वैसे तो आप लोगों को सेंटर पहले ही बता दिया गया था, ठीक है, बट अब आप सेंटर का नेम देख सकते हो। ऑलमोस्ट बच्चों का यहाँ पे मॉर्निंग शिफ्ट में ही आ रहा है। तो सुबह रिपोर्टिंग टाइम लगभग आपका साढ़े छः बजे बताया गया है और एंट्री स्टार्ट होगी वहाँ पे सात बजे। सात बजे से लेके और साढ़े आठ बजे तक आपकी जो एंट्री है वो हो जाएगी और नौ से लेके साढ़े नौ बजे तक आपका एग्ज़ाम रहने वाला है। सिर्फ डेढ़ घंटे का पेपर है। ऑलमोस्ट बच्चों का मॉर्निंग शिफ्ट में है, बाकियों का आप अगर किसी का इवनिंग में है तो आप देख लेना। आपका जो एडमिट कार्ड है उसके ऊपर ये जो आईपी एड्रेस है ये ज़रूर होना चाहिए, डेट होना चाहिए एंड टाइम होना चाहिए, ठीक है भाई। जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं वो सारा डाटा आपके वहाँ पे होना चाहिए। सेंटर कोड होगा वहाँ पे आपका, ठीक है, जो आपकी शिफ्ट है वो बताई होगी। आप लोगों को साथ में क्या-क्या लेके जाना है वो मैं आप लोगों को बता देती हूँ। आपको सिर्फ अपना वैलिड आईडी प्रूफ और आपका एडमिट कार्ड ही लेके जाना है। दो ही चीज़ें हैं जो आपको मेनली लेके जानी है, that is admit card. First of all तो एडमिट कार्ड लेके जाना है और किसी से भी आपको सिग्नेचर वगैरह नहीं करवाने हैं, ठीक है, किसी गैजेट ऑफिसर से किसी से भी नहीं करवाने, बस आपको अपना एडमिट कार्ड लेके जाना है, ठीक है। अपनी जो फ़ोटो है वो अगर आपको वहाँ पे मेंशन्ड है तो आप लेके जा सकते हो, अदरवाइज़ अगर मेंशन नहीं है तो आपको कोई नीड नहीं है इस पर फ़ोटो लगाने की भी, ठीक है। और अपना जो एडमिट कार्ड है उसके साथ में आपको एक अपना फ़ोटो आइडेंटिटी प्रूफ लेके जाना है, चाहे अपना आधार कार्ड हो, चाहे आपका पासपोर्ट हो, चाहे आपका पैन कार्ड हो, ठीक है। कैंडिडेट आईडी दी होगी, NORCET 6 IP address, date, timing देख लेना अपनी वहाँ पे बस, और नीचे आपको वहाँ पे थंब इंप्रेशन और साइन वहीं पे करने हैं, ठीक है। तो वो बाकी सारी चीज़ें जो हैं आपको वहीं पे मिल जाएगी। कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम रहेगा, ठीक है, आयरिस डिटेक्शन और बायोमेट्री भी रहेगी आपकी वहाँ पे। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा भाई, अब की बार इन्होंने क्या बोला है, आधार कार्ड वगैरह कुछ भी आप लेके जा सकते हो, कोई भी इलेक्ट्रिकल चीज़ें वगैरह नहीं लेके जानी है। आपको पता है अभी काफ़ी सारे स्टूडेंट जो हैं कि जो मास्क डाल के जाते हैं, है ना, तो मास्क नहीं डाल के जाना है, मैंडेटरी नहीं है मास्क डालना, ठीक है। आपको सिर्फ अपनी दो ही आइटम्स लेके जानी है, एक तो आपका ओरिजिनल प्रिंटेड ये वाला एडमिट कार्ड, ठीक है, और दूसरा आपका आईडी प्रूफ। बाकी कुछ भी नहीं लेके जाना है आपको एग्ज़ाम सेंटर में साथ में। जो एग्जामिनेशन में एंट्री होगी उसके बाद से आपकी सारी चेकिंग होगी, ठीक है ना। चेकिंग में आपको जितनी भी आपने आर्ट, कोई भी इवेंट्स है, कोई भी आर्टिकल्स जो आपने डाले हुए हैं कान में, हाथ में, नाक में, पैर में, वो सारी निकाल के जानी है। बाद में एग्ज़ाम के टाइम पे आप इधर उधर भागते फिर रहे हो कि मेरा ये नहीं निकला, वो नहीं निकला, ठीक है। सिर्फ अपना एडमिट कार्ड और फोटो आइडेंटिटी प्रूफ ले जाना। रबड़ बैंड भी ऐसा डाल के जाना है जो कि जिसमें कोई मोती वगैरह, स्टोन वगैरह कुछ ना हो। वॉच, रिंग्स, ईयरबड्स कुछ भी ऐसा नहीं लेके जाना आपको जिससे आपको एग्ज़ाम में प्रॉब्लम हो, ठीक है भाई। तो जो भी कैंडिडेट्स हैं जिनको NORCET का पेपर देना है, ऑल दी वेरी बेस्ट. अभी तीन दिन हैं, अच्छे से तैयारी करें अपनी, और जिन जिनका भी जो जो एग्ज़ाम सेंटर आया है उसी के अकॉर्डिंग आप अपना एग्ज़ाम दे के आएँ, ठीक है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक और जो है वो यहाँ पे डलवा रही हूँ, आप लोग देख लेना, यहाँ से आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.